तो हेलो बच्चों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel TNR classes पर। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्या लेके आए हैं, आपके लिए लेके आए हैं बेरोजगारी की समस्या पर निबंध, जो हर साल हर वर्ष कक्षा 10 और 12 वालों के जो हिंदी का पेपर होता है उसमें 9 नंबर का ये Paryavaran pradushan और बेरोजगारी की समस्या, यानी हर बार ये 9 नंबर का जो निबंध आता है उसका ये इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं, जो आपका हम पेपर में 9 नंबर पूरा का पूरा कवर कराने वाले हैं। इसके अलावा आपका कुछ नहीं आएगा पेपर में। बच्चों, ये निबंध है, आपको इसको पूरा अच्छे से तैयार कर लेना है। बच्चों, इस निबंध को इतने अच्छे से आपको तैयार करना है कि आप पूरे के पूरा 9 नंबर आपको पेपर में देने से टीचर नहीं रोक पाएगा। तो बच्चों, ये पूरा का पूरा निबंध होने वाला है, आप इसको अच्छे से तैयार कर लेना है। और वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक भी कर लें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और सारे के सारे निबंध मैंने चैनल पर करा दिए हैं और उसको जाके देखें। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम अपने प्रस्तावना से।
तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना और उसमें लिखेंगे बेरोजगारी की समस्या हमारे देश की एक प्रमुख समस्या है, और अपनी बातें जो होगी प्रस्तावना में लिखेंगे। तो बेरोजगारी की समस्या हमारे देश की एक प्रमुख समस्या है। आजकल पढ़े लिखे युवक भी बेरोजगारी के कारण परेशान हैं। आजकल लोग पढ़ रहे हैं लेकिन फिर भी बेरोजगारी के कारण परेशान है, उनको कहीं पे नौकरियां नहीं मिल रहा है, उनको कहीं काम काज नहीं मिल रहा है, ठीक ना, इसलिए परेशान है। लोगों ने अपने परंपरागत जातीय व्यवसाय छोड़ दिए हैं। लोगों का जो परंपरागत जातीय व्यवसाय था, जैसे बनिया हुए बनिया का किराने का दुकान चलाने का अधिकार था, और धोबी हुए तो कपड़ा धोने का था, तो इस तरीके से जो जातीय व्यवसाय था लोग उसके छोड़ दिए हैं। लोगों ने अपने अपना नौकरियां तलाश रहे हैं। जो लोग हैं अपना अपना नौकरियां तलाश रहे हैं, अर्थात जो जातीय व्यवसाय था कि कौन से धर्म को के लोगों को कौन सा काम करना चाहिए, वो सब भूल गए हैं और सब लोग अब नौकरियों की तलाश में हैं। ये प्रस्तावना में इतना लिख देना है दोस्तों, एकदम आसान तरीके से बताएंगे लिखने के लिए, आपको रटने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। प्रस्तावना लिखने के बाद से लिखेंगे बेरोजगारी का अर्थ, ठीक ना। बेरोजगारी का अर्थ में लिखेंगे बेरोजगारी ऐसी स्थिति को कहते हैं कि जब कोई योग्य काम करने के लिए इच्छुक व्यक्ति को बेरोजगार नहीं मिलता है। बेरोजगारी ऐसी स्थिति को कहते हैं, बेरोजगार का अर्थ बताया जा रहा है कि जब कोई योग्य काम करने के लिए इच्छुक व्यक्ति को रोजगार नहीं मिलता है। जैसे कोई पढ़ लिया कि अब हमको नौकरी मिल जाएगा, पूरी पढ़ाई तो उन्होंने कर लिया कि अब मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, लेकिन इतना पढ़ने के बाद से भी जब उसको नौकरी नहीं मिलती है ना, तो उसी को कहते हैं बेरोजगारी, ठीक ना, एकदम आसान शब्दों में।
बेरोजगारी कहलाता है, ठीक ना। जब वो काम नहीं पाता है उतना पढ़ने के बाद से जब उसको कहीं नौकरी नहीं मिलती है तो उसी को भाई बेरोजगारी कहते हैं। बालक, वृद्ध, रोगी अथवा अपंग व्यक्तियों को बेरोजगार नहीं कहा जा सकता है। कि छोटा सा बालक हो या फिर वृद्ध, बूढ़ा हो, रोगी हो अथवा अपंग हो, छोटा सा बालक हो या फिर बूढ़ा हो या फिर रोगी हो अथवा अपंग हो, व्यक्तियों को बेरोजगार नहीं कहा जा सकता। अर्थात अगर छोटे बच्चे को भी पैसे की ज़रूरत है ना तो बेरोजगार नहीं रह सकता, उसको भी काम मिलना चाहिए। एक रोगी आदमी को भी पैसे की ज़रूरत है, उसको भी काम मिलना चाहिए। ये सब बेरोजगारी नहीं है, ठीक ना। फिर लिखेंगे बेरोजगारी की समस्या पर समाधान, कि आखिर में बेरोजगारी की समस्या पर समाधान किस तरीके से हम उसे रोक सकते हैं, ठीक ना। तो लिखेंगे बेरोजगारी की समस्या पर समाधान, हेडिंग डाल देंगे और इसमें 4-5 लिखे हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला है जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण। अगर जनसंख्या, लोगों में जो जनसंख्या बढ़ रही है, अगर जनसंख्या रुक जाए ना तो बेरोजगारी की समस्या खत्म हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है और नौकरी भी बढ़ रही है। ऐसी बात नहीं है कि नौकरी रुकी है, लेकिन जनसंख्या इतना ज़्यादा बढ़ जा रहा है कि नौकरियां जो 8000 निकल रहे हैं ना, तो उसमें लोग 8 लाख तक उसमें आवेदन कर दे रहे हैं। इसलिए जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण हो जाए, उस पर रोक लग जाए तो बेरोजगारी खत्म हो सकती है। कुटीर उद्योग का विकास, जो घर पे बिजनेस किए जाते हैं, अगर उसका निर्माण किया जाए तो उससे भी बेरोजगारी की समस्या पर समाधान हो सकता है। औद्योगिक विकास से भी हो सकता है। सहकारी खेती, जो किसानों के द्वारा खेती किया जाता है, उससे भी बेरोजगारी की समस्या पर समाधान किया जा सकता है। आदि कई तरीकों का प्रयोग करके बेरोजगारी की समस्या का समाधान किया जा सकता है। कि अर्थात कई ऐसे नियम बनाए गए हैं कि अगर उसका पालन किया जाए तो शायद बेरोजगारी की समस्या पर समाधान हो सकता है, ठीक ना। उसके बाद से लिखेंगे उपसंहार। दोस्तों 3-4 हेडिंग आपको बता दिए, फिर अंतिम में लिखना है उपसंहार। उपसंहार में लिखा जाता है सबसे अंतिम, जैसे शुरुआत में बताया कि शुरुआत की जो हेडिंग होती है प्रस्तावना से होती है, तो लास्ट की जो हेडिंग होती है उपसंहार से होती है। अगर आप शुरू में और नीचे जो खत्म हुआ अगर आप सही हेडिंग लिखे हैं ना तो बीच में कोई ध्यान नहीं देगा, आपको ये भी बता दे रहे हैं। फिर उपसंहार हेडिंग डालकर लिखेंगे, हमारे देश के सरकार बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए प्रयत्नशील है। कि हमारे देश की जो सरकार है बेरोजगारी की समस्या को खत्म करने के लिए जुड़ी हुई है। इस दिशा में अनेकों कदम उठाए जा रहे हैं कि अर्थात बेरोजगारी की समस्या को खत्म करने के लिए तरह तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं। हमारे देश में जो संसाधन उपलब्ध है, कि जो हमारे देश में जो तरह तरह के चीज़ें उपलब्ध हैं कि बिजनेस करना चाहिए, ये चीज़ें नौकरियां मिलना चाहिए, उसका अगर उपयोग करके भी समाधान खोजा जा सकता है। अगर उसका उपयोग किया जाए, कितने लोगों को सरकारी नौकरी मिल जाए, इतने लोगों को प्राइवेट नौकरी मिल जाए, तो भी बेरोजगारी की समस्या खत्म हो सकती है, ठीक ना।
तो बच्चों बस यही था हमारा इतना निबंध। इस निबंध को आपको पूरा अच्छे से तैयार कर लेना है और आपको पेपर में पूरा पूरा फोड़ के आना है। ये 100% गारंटी के साथ कहता हूँ, इस टीचर आपका एक नंबर भी नहीं काट सकता है। बच्चों बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों अपनी पढ़ाई को लगातार जारी रखिएगा।